तो हैंड ओवर नहीं हुआ है महर दिवाल में बहुत जोगा क्रेक हो रहा है इसके गुनवात्ता की जाच करना होगा और क्या हम दो पर्चे सर्ण डॉक्टर पंकच कुमार उद्घातन से पहिला ही समुदाइक स्वास्थ केंदर के फाटे लागल देवाल जी हां इक खबर सुन के रवरा सभे आश्चरे करतो कव लेकिन कहल जाला की तस्वीर कव जूठ ना बोलेला इमाजरा हटुए बक्सर जीला के चौगाई प्रखंड में 6 करूण 69 लाख के लागत से बन रहल समुदाइक स्वास्थ केंदर के जहां अभी एक स्वास्थ केंदर के उद्गाटनों ना भाईन तब तक एकर दिवार में दरार आवे शुरू हो गई भोजपुरिया समाचार के कैमरा में इक कैद भाईन बता दि ही कि जब एकर फाउंडेशन तेयार होत रहे तब से जाच के बिंदू समुदाइक स्वास्थ केंदर बनल बटूए अभी एकर काम अभी जारिये बटूए इस्थिती इबाकी जगह जगहे कर दिवार आटे चालू हो गई बटूए अब बताई भला जवना राज्य के जवना जीला के समुदाइक स्वास्थ केंदर के देवाल उदगाटन से पहलो ही फूटे या तूटे सुरू हो जाई तो देवाल अवो घर के इस्थिती का होई और रोगी भरती होई है उहो भागवान भरों से भरती होई है जब एह सम्बंद में जाके चिकित्सा पदाधिकारी जेबानी अभी बरतमान में पंकज कुमार से बादचीत को इल गई तो उहां के कहनी है कि जी देख ली रोगाटन से देवाल फाटी रोल भागवा एह सम्बंद में जब डुम्रावन मंडल के स्टीम साहिब से बादच कि 6 करण 69 लाख के उपर के लागत से इस समुदा एक स्ट्वास्ट के नरबनता है भाईया लेकिन अभिय से देवाल फाटे शुरू बा अब बाताई योण घर के देवाल अभियूद घाटन भाई में ना कोई फाटे शुरू हो गईल तो उम्में मरीज कातना सुरक्षित म कर रहे हैं इता भागवाने भरो से बास्तुनी बयान से काम करता रहे हैं कि कातना दीन कहां घर हो वहाँ शुदीर कुमा है कुछ फाटा तनू देवाल नहीं बनाल फाटे लगना अभी तो हैंड़ोवर नहीं हुआ है महर दिवाल में बहुत जोगा क्रेक हो रहा है इसके गुनवात्ता कि जांच करना होगा और क्या हम पर्चे सर्थ डॉक्टर पंगज कुमार चिकिसा प्रदादिकारी चोगाई अत्याधूनिक सुधाओं से लेस्ट गोड़े सीवीश प्रदादिकारी चोगाई नहीं से ड़स्पाद करना है